शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ॐ श्रीकृष्णपरब्रह्मणे नमः। ध्यानश्लोकाः। पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं। व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिना मध्ये महाभारतम्। अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीम् अष्टादशाध्यायिनीम्। अम्ब त्वामनुसन्दधामि भगवद्गीते भवद्वेषिणीम्। ॐ श्रीकृष्णपरब्रह्मणे नमः। ॐ कृष्णाय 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 नमः।
सभी को सुप्रभात और जय श्री कृष्णा। आज हम गीता दर्पण जो स्वामी राम सुखदास जी द्वारा रचित है, उसमें फोर्टी एट्थ एपिसोड करने करेंगे गीता में समता। तो सिद्ध साधकयोः प्रोक्ता गीतायाम समता द्विधा, मानसी साधकानाम च सिद्धानाम सहजा स्मृता। तो गीता में अगर कोई प्रभावशाली लक्षण है तो वो है समता। वो समता किसी भी साधन से आ जाए तो बेड़ा पार है। साधक में एक समता के आने पर गीता दूसरे लक्षणों को देखती ही नहीं, क्योंकि समता साक्षात परमात्मा का स्वरूप है। निर्दोषम ही समम ब्रह्म, गीता 5.19 या फिर समो अहम सर्वभूतेषु, गीता 9.29 और समता में ही साधन की पूर्णता है। अतः समता आने पर दूसरे लक्षण अपने आप आ जाते हैं। अगर किसी मनुष्य में समता नहीं है पर दूसरे बहुत से लक्षण हैं तो वो अधूरा है, उसमें पूर्णता नहीं है। समता के बिना दूसरे सब लक्षण, विद्या, योग्यता, आदा, आदर, निरोगता, धन संपत्ति आदि कुछ नहीं है।
वह सब विषमता है। यह समता मनुष्य मात्र को स्वतः प्राप्त है। विषमता तो मनुष्यों की अपनी बनाई हुई है, अतः विषमता कृत्रिम है, प्राकृत है, टिकने वाली नहीं है, क्योंकि यह असत यानी शरीर आदि के संग से पैदा होती है। प्रत्येक क्रिया का आरंभ होता है और समाप्ति होती है। कर्म फल का भी संयोग होता है और वियोग होता है, पर स्वयं ज्यों का त्यों रहता है। ये सबके अनुभव की बात है। संयोग वियोग तो व्यक्ति, क्रिया और पदार्थों का हुआ, पर स्वयं का कोई संयोग वियोग नहीं हुआ, वो ज्यों का त्यों ही रहा। संयोग मात्र का वियोग होना अवश्यंभावी है, अर्थात जिसका संयोग हुआ है उसका वियोग होगा ही, परंतु जिसका वियोग हुआ है उसका संयोग होगा, ये नियम नहीं है। अतः संयोग अनित्य है और वियोग नित्य है। अगर इस वियोग पर मनुष्य की हरदम दृष्टि रहे तो मनुष्य में कभी विषमता आ ही नहीं सकती, कारण कि विषमता तो उसमें आई हुई है और समता उसमें स्वतः सिद्ध है। इसी समता का नाम योग है। गीता 2.48। परमात्मा सम है, उनमें विषमता के लिए कोई अवकाश नहीं है, परंतु प्रकृति विषम है। अतः परमात्मा की ओर जो दृष्टि होती है वो समदृष्टि होती है। तात्पर्य है कि सब जगह समरूप परमात्मा को देखना समदृष्टि है और प्रकृति तथा उसके कार्य शरीर संसार को देखना विषम दृष्टि है। प्रकृति और उसके कार्य में समदृष्टि कभी हो ही नहीं सकती। अतः प्रकृति की ओर दृष्टि रखने वाले कभी समदर्शी नहीं हो सकते और परमात्मा की तरफ दृष्टि रखने वाले कभी विषमदर्शी नहीं हो सकते। इसलिए गीता ने परमात्मा की तरफ दृष्टि रखने वालों को समदर्शिनः गीता 5.18 या फिर सर्वत्र समबुद्धयः गीता 12.4 आदि पदों से कहा है। परमात्मा के साथ स्वयं का नित्य योग है और मन बुद्धि आदि के साथ स्वयं का नित्य वियोग है। गीता 6.23। परमात्मा के साथ नित्य योग होते हुए भी जब तक स्वयं संसार के साथ संयोग मानता रहता है तब तक उसको उस नित्य योग की अनुभूति नहीं होती। परंतु जब नित्य योग की अनुभूति हो जाती है, अर्थात परमात्मा के साथ योग हो जाता है, तब वो योग अर्थात समता उसके मन बुद्धि अंतःकरण में भी आ जाती है। गीता 5.19। फिर वो सुख दुख आदि में सम हो जाता है। गीता 14.24 और 25। फिर उसकी समता पुण्यात्मा पापात्मा आदि व्यक्तियों में भी हो जाती है। गीता 6.9।
फिर वही समता व्यवहार में भी आ जाती है, अर्थात व्यवहार में उसके राग द्वेष नहीं होते, गीता 5.18। फिर उसकी समता पदार्थों में भी हो जाती है, अर्थात पदार्थों में उसकी प्रियता अप्रियता नहीं होती, गीता 6.8। तात्पर्य है कि परमात्म तत्व को लेकर उसकी सब जगह समता हो जाती है, अर्थात वर्ण, आश्रम, परिस्थिति, साधन आदि को लेकर उसका व्यवहार है तो यथा योग्य ही होता है, पर हृदय में राग, द्वेष, हर्ष, शोक आदि नहीं होते। अब देखो स-, समता ना दो प्रकार की होती है, एक तो साधन रूपा और एक साध्य रूपा। साधन रूपा समता अंतःकरण की होती है और साध्य रूप समता परमात्मा तत्व की होती है। इसे क्रमशः साधक की समता और सिद्ध की समता भी कह सकते हैं। तो पहली है साधक की समता। तो कर्मयोगी साधक सिद्धि असिद्धि में सम रहकर कर्म करता है, गीता 2.48। ज्ञान योगी साधक में सत असत का विवेक मुख्य रहता है, सत का कभी वियोग नहीं होता और असत्य कभी नित्य नहीं रहता, अतः ज्ञान योगी में सत स्वरूप से सदा ही समता रहती है, गीता 2.15। भक्ति योग, भक्ति योगी साधक भगवान निष्ठ होता है, वो भगवान की मर्जी में सदा ही प्रसन्न रहता है, अतः उसका सांसारिक पदार्थ, वस्तु, परिस्थिति आदि के संयोग वियोग से आने जाने से कोई मतलब नहीं रहता, उसका केवल भगवान से ही मतलब रहता है। ऐसे भक्तों को भगवान स्वयं समता देते हैं, गीता 10.10। अगर कर्मयोगी में समता नहीं आ रही है तो सिद्धि असिद्धि में उसकी महत्व बुद्धि है। अगर ज्ञान योगी में समता नहीं आ रही है तो असत पदार्थों में उसकी महत्व बुद्धि है। अगर भक्ति योगी में समता नहीं आ रही है तो भगवान की कृपा की तरफ उसकी दृष्टि नहीं है। निष्कर्ष ये निकला कि विनाशी पदार्थों का महत्व अंतःकरण में होने से ही स्वतः सिद्ध समता का अनुभव नहीं होता, उस महत्व के हटते ही समता आ जाती है। तात्पर्य है कि समता के साथ मनुष्य का नित्य योग है, केवल असत को महत्व देने से ही उसमें विषमता आती है, अतः मनुष्य असत को महत्व न दे। दूसरी बात है सिद्ध की समता। ये तो ये तो अम, साधक की समता की बातें करी हैं, अब हम सिद्ध की समता बात करते हैं। तो सिद्ध कर्म योगी यानी गीता 6.8 और 9 में, या फिर सिद्ध ज्ञान योगी गीता 14.24 में, और सिद्ध भक्ति योगी यानी गीता 12.18 और 19 में, तीनों में समता स्वतः रहती है। तात्पर्य है किसी भी मार्ग के साधक पर जब तक अनुकूलता, प्रतिकूलता, सुख दुख आदि का किंचित मात्र भी असर पड़ता है और वह उनसे विचलित होता है, तब तक साधक में साधन रूपा समता रहती है।
जब साधक को अनुकूलता, प्रतिकूलता आदि का ज्ञान तो होता है पर उसका उस पर किंचित मात्र भी असर नहीं पड़ता, तब साधक में साध्य रूपा समता अटल रूप से रहती है। उस साध्य रूपा समता के प्राप्त होने पर अंतःकरण में स्वयं समता आ जाती है और अंतःकरण की समता से यह मालूम होता है कि साध्य रूपा समता प्राप्त हो गई है। गीता 5.19। बस इतना ही बताना था आज समता के बारे में। आप सब लोगों को जय हिंदू राष्ट्र और ईश्वर करे नर पिशाचों से आपको और आपके परिवार को बचा के रखे। अभी हम जो है आधे घंटे के बाद जो है अपनी मेन स्ट्रीम करेंगे आठ बजे से, और उसमें हम हरियाणा में इस्लामिसा इस्लामाइजेशन, नहीं ये तो कल का है ना, हरियाणा में इस्लामाइजेशन या आज का है? मेरे को एकदम भूल ही गया है। अम, मेरे ख्याल में ये सनातन सभा का है, if I am not mistaken. मैं कंफ्यूज हो गई हूँ थोड़ा सा, एक मिनट रुकिए। मैं आज, हाँ आज तो वो है, अम, आज नहीं है हरियाणा का, कल है। आज तो वो जो मुस्लिम है ना, Exmuslim, आ, क्या नाम था उसका, आ, उसने भी अपना नाम चेंज करा था, जॉन, जो जॉन जैक्सन नाम से आया था ना कल, उसने अपनी अपनी कहानी सुनानी है और पाकिस्तान में क्या हुआ है ये बताना है। तो ये है, मैं गलत बोल गई थी अथर्ववेद के समय सब लोगों को कि आज हरियाणा का इस्लामाइजेशन के बारे में बात है, वो तो हम सनातन सभा में करेंगे कल। आज तो जॉन जैक्सन के साथ इंटरव्यू है। तो फिर मिलते हैं हम नौ, नौ आठ बजे वाली स्ट्रीम में। तब तक आप सब लोगों को जय हिंदू राष्ट्र। ईश्वर करे आपको और आपके परिवार को नर पिशाचों से बचा के रखे। विभू जी आपको बहुत साधुवाद। मानवी आवगद सिंह गौतम जी और बी के पांडे जी, आप सब लोगों को बहुत बहुत साधुवाद। अगर किसी को मेरे से बैक में बात करनी है तो मैं एक लिंक दे देती हूँ, और बैक में किसी को बात करनी है तो कर सकते हैं, मैंने लिंक दे दिया है। जय हिंदू राष्ट्र।